Hello dear students, good morning. मैं doctor Khemchand Gurjar, LBS government college Kotputli. आज हम बीकॉम पार्ट थर्ड के पेपर फर्स्ट ग्रामीण विकास एवं सहकारिता के टॉपिक राजस्थान पंचायती राज संशोधन अध्यादेश 2000 के बारे में चर्चा करेंगे। इससे पहले वाले लेक्चर में मैंने आपको राजस्थान पंचायत राज अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे की प्रमुख विशेषताओं के बारे में बताया था। राजस्थान में पंचायत राज अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे में 7 जनवरी 2000 को एक अध्यादेश द्वारा अनेक संशोधन किए गए हैं। इस अध्यादेश के माध्यम से पंचायत समितियों को और अधिकार एवं शक्तियाँ प्रदान की गई हैं। इसके प्रमुख प्रावधान इस प्रकार हैं। ग्राम सभा के स्थान पर वार्ड सभा की व्यवस्था की गई है। इस दृष्टि से यह देश का प्रथम राज्य है। अब वार्ड सभा के माध्यम से ही उस वार्ड में गरीबी की रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले परिवारों को लाभान्वित किया जाएगा। वार्ड सभा ही वार्ड विकास की योजनाएँ बनाने और अन्य महत्वपूर्ण कार्य करवाएगी। वार्ड सभा की वर्ष में कम से कम दो बैठकें होंगी। वार्ड सभा की सभी बैठकों में ऐसा कोई भी विषय जिसे पंचायत, पंचायत समिति, जिला परिषद, राज्य सरकार या इसके लिए अधिकृत कोई भी अधिकारी रखे जाने की अपेक्षा करे रखा जा सकता है। वार्ड सभा सरकार की विभिन्न प्रकार की कल्याणकारी सहायता प्राप्त करने वाले व्यक्तियों की पात्रता को सत्यापित करेगी। ग्राम पंचायत क्षेत्र के लिए एक ग्राम सभा होगी जिसमें पंचायत क्षेत्र के सभी गाँव से संबंधित निर्वाचक नामावलियों में पंजीकृत व्यक्ति होंगे। ग्राम सभा की एक वर्ष में कम से कम दो बैठकें होंगी। ग्राम सभा का कार्य सामाजिक तथा आर्थिक विकास की योजनाओं एवं कार्यक्रमों तथा वार्ड सभा द्वारा अनुमोदित योजनाओं तथा कार्यक्रमों को पंचायत द्वारा लागू करने के लिए हाथ में लेने से पूर्व अनुमोदन करना है। जिस वर्ग वर्ग के वार्ड सरपंच जैसे एससी, या एसटी को हटाया जाएगा। उसके स्थान पर उसी वर्ग केवल एस सी एस टी का वार्ड उप सरपंच कार्यभार ग्रहण कर सकता है। निर्वाचित जनप्रतिनिधियों के हस्तक्षेप को रोकने के लिए यह व्यवस्था की गई है कि वहाँ गठित स्थायी समिति के अध्यक्ष के साथ मिलकर संस्था का कार्य चलाया जाएगा। दो से ज़्यादा बच्चे होने पर व्यक्ति पंचायत चुनाव लड़ने के अयोग्य हो जाएगा। इसके लिए पूर्व अधिनियम की धारा चालीस को समाप्त कर दिया गया है। पंचायत स्तर पर स्थायी समिति एवं सतर्कता समिति के गठन का प्रावधान है। पंचायत की ऋण राशि नहीं चुकाने वाले व्यक्ति को चुनाव के अयोग्य घोषित किया गया है। पंचायत चुनावों के लिए खर्च की सीमा निर्धारित की गई है। यह खर्च पोस्टर, बैनर, पर्चे आदि पर सरपंच पद के लिए पाँच हज़ार रुपये, पंचायत समिति सदस्य के लिए दस हज़ार रुपये तथा जिला परिषद सदस्य के लिए बीस हज़ार रुपये अधिकतम निर्धारित किया गया है। अब इसके बाद हम बात करते हैं कि पंचायत संस्थाओं के कार्यों का विस्तार। सात जनवरी 2000 को एक अधिसूचना जारी कर सरकार ने पंचायत संस्थाओं को उनतीस काम और सौंपे हैं। राजस्थान सरकार ने आधा दर्जन विभागों सहित उनतीस विषयों में संचालन के अधिकार पंचायत राज संस्थाओं को सौंपे हैं। अब प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र, उपकेंद्र ब श्रेणी के आयुर्वेदिक औषधालय, पशु उपचिकित्सा केंद्र, कृषि विस्तार कार्यकर्ताओं, प्रौढ़ एवं अनौपचारिक शिक्षा के साथ ही खादी पर्यवेक्षक का प्रशासनिक नियंत्रण पंचायत राज संस्थाओं को सौंपा गया है। अर्थात इन विभागों में तबादले आदि का कार्य अब यही संस्थाएँ करेंगी। सरकार के इस निर्णय से हजारों कर्मचारियों की सेवाएँ पंचायत राज संस्थाओं के अधीन आ गई हैं। पंचायत राज संस्थाओं को अधिकार संपन्न बनाए जाने से इन संस्थाओं की स्थिति सुदृढ़ होगी। संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची में शामिल अधिकार पंचायत राज संस्थाओं को सौंपे जाने के लिए पाँच मंत्रियों की समिति गठित की गई है। ग्रामीण विकास एवं पंचायत राज मंत्री के संयोजक संयोजक में गठित समिति में सहकारिता मंत्री, सिंचाई मंत्री, उद्योग मंत्री, जन स्वास्थ्य अभियांत्रिकी मंत्री शामिल थे। इस मंत्रिमंडलीय उप समिति ने मंत्रिमंडल को अपनी सिफारिश दी, जिसे स्वीकार कर 2 जनवरी 2000 को आदेश जारी कर दिए गए। पंचायत राज संस्थाओं को जो गतिविधियाँ हस्तांतरित की गई हैं, उनमें प्रमुख इस प्रकार से हैं।
नंबर वन, प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र एवं उपकेंद्र पंचायत राज के अधीन कर दिए गए हैं। इन संस्थाओं पर तकनीकी नियंत्रण चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग का रहेगा, लेकिन प्रशासनिक नियंत्रण जिला परिषद का होगा। दूसरा, जन स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण के सभी कार्यक्रमों को प्रभावी ढंग से लागू करने का उत्तरदायित्व पंचायत राज संस्थाओं को सौंपा गया है। नंबर थर्ड, ग्रामीण क्षेत्रों में संचालित ब श्रेणी के आयुर्वेदिक औषधालयों का नियंत्रण पंचायत राज संस्थाओं को सौंपा गया है, लेकिन इन पर तकनीकी नियंत्रण आयुर्वेद विभाग का, आयुर्वेदिक विभाग का होगा। एकीकृत ग्रामीण ऊर्जा कार्यक्रम के तहत गैर परंपरागत ऊर्जा गतिविधियाँ जैसे स्ट्रीट लाइट, घरेलू बिजली आदि का क्रियान्वयन इन्हीं संस्थाओं के मार्फत होगा। नेक्स्ट, हैंडपंप संधारण का कार्य स्टाफ और बजट के साथ पंचायत राज संस्थाओं को धीरे धीरे सौंपा जाएगा। ग्राम वन सुरक्षा समिति की कार्य समिति, जिसमें लगभग ग्यारह सदस्य होते हैं, के चयन का कार्य ग्राम सभा द्वारा किया जाएगा। समिति द्वारा वनों की सुरक्षा, पेड़ पौधों का रखरखाव व प्राप्त आय का हिस्सा मिलना चाहिए। पशु उप चिकित्सा केंद्र भी इन संस्थाओं को हस्तांतरित कर दिए गए हैं। इनमें नियोजित स्टाफ भी पंचायत राज संस्थाओं के अधीन किया गया है, लेकिन इसका तकनीकी नियंत्रण पशुपालन विभाग का रहेगा। डी श्रेणी के मछली पालन तालाबों का संधारण एवं आवंटन का कार्य भी इन्हें सौंपा गया है और नियोजित स्टाफ भी हस्तांतरित किया गया है। यहाँ भी तकनीकी नियंत्रण पशुपालन विभाग का ही रहेगा। एकीकृत ग्रामीण विकास योजनाओं के तहत जल ग्रहण विकास के कार्यों में पंचायत राज संस्थाओं को पूर्ण सहभागिता रखी गई है। प्राथमिकता भी इन्हीं संस्थाओं को दी जाएगी। कृषि विस्तार कार्यकर्ताओं को पंचायत राज संस्थाओं के अधीन कर दिया गया है, लेकिन इनको तकनीकी मार्गदर्शन यथावत कृषि के अधिकारी ही देते रहेंगे। राशन की दुकान का आवंटन, वितरित की गई सामग्री का पूर्ण लेखा जोखा, नए राशन कार्ड बनवाने का अनुमोदन, राशन की दुकान की समयावधि बढ़ाने और निरस्त करने बाबत निर्णय ग्राम पंचायत में चर्चा कर के किए जाएंगे और सार्वजनिक वितरण प्रणाली के लिए के पर्यवेक्षण के लिए गठित सतर्कता समिति में इन संस्थाओं को जोड़ा गया है। अनुसूचित जाति जनजाति के छात्रावासों का पर्यवेक्षण भी यही संस्थाएं करेंगी तथा छात्रावासों की भर्ती समिति एवं प्रबंधन में पंचायत राज संस्थाओं के प्रतिनिधियों को जोड़ा जाएगा। प्रौढ़ शिक्षा एवं अनौपचारिक शिक्षा का कार्य भी पंचायत राज संस्थाओं को सौंपा गया है। आंगनबाड़ी केंद्रों का पर्यवेक्षण, आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं का चयन एवं संचालन ग्राम पंचायतों द्वारा किया जाएगा। महिला बाल विकास अधिकारी को अतिरिक्त विकास अधिकारों अधिकारी का दर्जा देते हुए इनका नियंत्रण पंचायत समिति के अधीन किया गया है।
सिंचाई विभाग के अधीन 200 एकड़ तक के तालाबों का नियंत्रण इन संस्थाओं के अनुरोध पर उन्हें सौंपा जाएगा। तालाब के रख रखाव के लिए तकनीकी सहयोग विभाग देगा। खादी पर्यवेक्षक का प्रशासनिक नियंत्रण पंचायत समिति के अधीन किया गया है, लेकिन ये खादी ग्रामोद्योग बोर्ड के तकनीकी मार्गदर्शन में कार्य करेगा। आ, ये विभिन्न कार्य इनको सौंपे गए हैं और इनके कार्यों का विस्तार किया गया है। अब यहाँ पर हम बात करते हैं कि पंचायत राज संस्थाओं को वित्तीय अधिकारों की आवश्यकता है या वित्तीय अधिकारों की दरकार है। पंचायत राज संस्थाओं को संवैधानिक दर्जा मिलने के डेढ़ दशक बाद भी ये संस्थाएँ राज्यों से वित्तीय एवं प्रशासनिक अधिकार नहीं मिलने की शिकायतें करती रही हैं। जिला परिषद अध्यक्षों की शिकायत रही है कि संसाधन और प्रशासनिक अधिकार बढ़ाए बढ़ाए बगैर पंचायत राज संस्थाओं को विकास की मजबूत बुनियादी कड़ी नहीं बनाया जा सकता। पंचायत राज संस्थाओं की वित्तीय स्थिति के एक अध्ययन से ये बात सामने आई है कि इनके पास संसाधनों के स्रोत कम होने से सत्ता के विकेंद्र विकेंद्रीकरण की प्रक्रिया धीमी हुई है। पंचायतों की भूमिका केवल विकास के एजेंट की नहीं, बल्कि स्थानीय शासक की होनी चाहिए। पंचायतें ही तय करें कि उनके क्षेत्र में स्कूल और सड़क कहाँ बने, बिजली का बिल कैसे जमा हो तथा कानून व्यवस्था कैसे चले। अच्छा प्रदर्शन करने वाली पंचायतों के लिए अतिरिक्त अतिरिक्त वित्तीय संसाधनों की व्यवस्था होनी चाहिए। सभी सरकारें पंचायत राज संस्थाओं के अधिकारों और कार्यों के विकेंद्रीकरण को लेकर गठित केंद्रीय बल की सिफारिशों पर अमल सुनिश्चित करें। आज इसी के साथ हम इस व्याख्यान को समाप्त करते हैं। इसी के साथ आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।